अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं आप लोग? अब इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की बहुत सारी न्यूज़ और थंबनेल पे आपने देख ही लिया हुआ है कि क्या लिखा हुआ है और आपके बहुत सारे कमेंट्स हैं। हमारे बहुत सारे भाइयों ने भर भर के comment किया है और सवाल पे सवाल, सवाल सवाल पे सवाल, ये देख लीजिए। तो आप लोगों को भी कुछ पूछना है तो comment कीजिए, इंस्टाग्राम, Facebook, YouTube जहां भी आप देख रहे हैं, कुछ भी सवाल जो भी सिमिलर सामान सिमिलर क्वेश्चन होंगे आपके, वो मैं लास्ट में भी आपके जवाब दूंगा इंशाल्लाह, शायद आपको काम आएगा। चाहे आप इंडिया से सऊदी जाने वाले हैं या सऊदी से इंडिया आने वाले हैं, जेल से कैसे भी कुछ भी जो भी अपडेट्स है वो सारी शेयर करता हूँ। नए हो तो फटाफट से लाइक करना हमारे वीडियो को, सब्सक्राइब करना हमारी वीडियो को। आधे से ज़्यादा लोग बिना सब्सक्राइब किए हमारे चैनल पे हैं, सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं। सबूत दिखाऊंगा, कल की वीडियो में दिखाऊंगा लाइव सबूत। सत्तर परसेंट लोग बिना सब्सक्राइब के वीडियो देख लेते हैं और चले जाते हैं। यार सब्सक्राइब कर लो, क्यों शर्मा रहे हो, पैसा थोड़ा लग रहा है सब्सक्राइब करने में। फेसबुक पे देखो तो फॉलो कर लेना, वीडियो को शेयर जरूर करना और कुछ भी पूछना हो तो comment कर सकते हो। जैसा कि थंबनेल पे आपने देखा है क्या लिखा हुआ है, तो सऊदी अरब के अंदर में किसी भी लड़की को, चाहे वो सऊदी लड़की हो, चाहे वो खद्दामा हो, चाहे वो काम करने वाली हो, चाहे वो किसी और जगह काम करती है, चाहे वो दुकान में काम करती है, तो ऐसे लोगों को कोई भी सऊदी या कफ़ील या कोई आदमी लिफ्ट देता है, ठीक है ना, तो उसको हरासमेंट करता है, चाहे इंडियन, पाकिस्तानी, नेपाली या सऊदी का ही, सब के लिए कानून एक बराबर है। तो मैं आपके सामने न्यूज़ शेयर करना चाहूँगा। ये न्यूज़ ध्यान से देखिएगा कि इसमें हुआ क्या है, वो मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, Twitter पे ये वीडियो शेयर की गई है, ये वीडियो है, ठीक है। इस वीडियो को हम पूरा देखेंगे, अगर बड़ा करके देखते हैं पूरा वीडियो को तो आपको इस वीडियो में पता क्या समझ में आएगा कि ये लेडीज़ जो गाड़ी के पीछे बैठी हुई है, पीछे सीट पे बैठी हुई है, ठीक है, तो ये बातचीत कर रही है अपने कफ़ील के साथ में। ये काम करती है अपने कफ़ील के दुकान में, ये काम करती है, ठीक है। तो ये कफ़ील के साथ ये गाड़ी में पीछे बैठी हुई है और ये कफ़ील इसको घर पे जाके छोड़ रहा है, ठीक है। ये बातचीत कर रही है। इसी बीच में इसका कफ़ील देखो, ये मोबाइल इसका ऑन है, वीडियो ऐसी ही है, ठीक है, मोबाइल इसका ऑन है। ये पूरी वीडियो आप आके देख सकते हो Twitter पे। अब वीडियो ऑन है, देख सकते हो। इसके बाद यहाँ पे ये अचानक से इसका मोबाइल जो है गिर जाता है, ठीक है। मैं शायद कॉपीराइट आ जाए, कुछ आ जाए, अचानक से वीडियो में ना आवाज़ आता है, आवाज़ आते ही सीधा वीडियो यहाँ ऑन होता है और इसके बाद आकर के बोलती है कि कफ़ील जो मुझे परेशान किया है, ठीक है ना, कफ़ील जो है मुझे परेशान किया है। यहाँ पे देख सकते हो, Riyadh region employer want to have dinner and coffee with her, let salting benefit you and enjoy lentils now. इनका ये है इंग्लिश में। अब आप मुझे बताओ, कफ़ील ने खद्दामों को कहा कि चलो मेरे साथ डिनर करो, चलो मेरे साथ कॉफ़ी पीने चलो।
अब इनका मन नहीं होगा, ठीक है, कुछ ना कुछ इश्यूज होंगे, देन गलत हरकत, और आपको ताज्जुब होगा कि ये वीडियो जैसे ही ट्विटर पे डली उसको अरेस्ट कर लिया गया एक घंटे के अंदर में। आप देख लो सोशल मीडिया का पावर। तो अभी के टाइम पे कोई भी किधर भी कैसी भी वीडियो आप कुछ भी शूट कर रहे हैं तो आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। देख लो कफील ने ऐसा किया, या फिर कोई ड्राइवर, टैक्सी ड्राइवर इनको ड्रॉप करता है कहीं, कोई ऐसा हरकत करता है तो भी इनको फ़ाइन लगेगा, प्लस जेल तो जाना ही है। हैंड टू हैंड इनको वार्निंग दिया गया, जेल भेजे, इनको फ़ाइन लगा। अगर आपके साथ कभी भी ऐसा कुछ होता है, लेडीज़ हैं आप मेरी वीडियो देख रहे हैं किसी भी कंट्री में आप, तो बेधड़क हिचकिए मत। आपको जो मुसीबत में है वो मुसीबत से निकलने के लिए आपको ब्रेव बनना पड़ेगा। और कैमरा अपना ऑन रखिए, चाहे वीडियो उसमें आए ना आए, वॉइस आएगा, हंड्रेड परसेंट आपकी श्योरिटी रहेगी ताकि आप वो वीडियो क्लेम कर सकते हैं। देन आगे आपको हंड्रेड परसेंट कुछ ना कुछ सपोर्ट मिलेगा। अगली अपडेट जानते हैं। एक और न्यूज़ है, रियाद में महिला को छेड़ने वाले, ठीक है, प्लस दम्माम में पिटाई का मामला भी सामने आया है। तो इन्होंने दो दो न्यूज़ को इकट्ठा इकट्ठा कर दिया। जैसे कि मैंने कहा कि रियाद में जो लेडीज़ के बारे में मैंने बातचीत की थी उसको गिरफ्तार किया गया। दूसरा, दम्माम में कुछ लड़ाई वगैरह हुई जिससे वीडियो वायरल हो गया टैक्सी का, तो इनको सोशल मीडिया पर शेयर किया गया, तो इन सबको गिरफ्तार किया गया है। तो मैंने कहा था ना शुरू में, ध्यान रखिएगा। अब एक ऐसी न्यूज़ है जो बड़े ही ध्यान से हमारे बहुत सारे भाई, यहाँ तक कि सऊदी में ऐसा कोई आदमी होगा जो चाय नहीं पीता होगा, क्या बात करते हो, डिप वाला चाय, चाय पत्ती डिप करके, सेम इंडिया में भी डिप करके चाय पीते हैं, राइट। न्यूज़ देख लिए, आज से तीन चार महीने पहले मैंने ना खुद अपने टिकटॉक अकाउंट पे एक वीडियो देखी थी। ये वीडियो मेरी, मुझे याद है, एक आदमी टिकटॉक पे माइक्रोस्कोप से देखता है कि ये चाय की पत्ती का जो डिप वाला जो होता है ना, उसके अंदर कीड़े हैं, छोटे-छोटे कीड़े हैं। ये वीडियो को अब पता लगा है सऊदी गवर्नमेंट के पास में टी बैग में माइक्रोस्कोप के जरिए कीड़े होने के बाद वायरल वीडियो की सच्चाई सऊदी फूड ड्रग एजेंसी ने इस पर एक्शन लिया है और कहा है कि पूरी वीडियो सही से देखी जाए और जो इस जिसने ये वीडियो बनाई है उसके जिसने ये वीडियो बनाई है उसको वार्निंग दिया जाए, प्लस अगर ये सच है तो ये पूरा मामला देखा जाए, क्योंकि ये वीडियो इतना छोटा कीड़ा है कि माइक्रोस्कोप से भी नहीं दिख रहा है। तो चाय पीने वाले होशियार सावधान, जो डिप करके चाय पी रहे हैं, चाय पत्ती में छोटे छोटे कीड़े निकल रहे हैं। अब ये एक टिकटॉक अकाउंट है, उसे मुझे याद नहीं आ रहा, अगर मिल गया ना तो आज नहीं कल नहीं मैं आपको जरूर शेयर करूंगा। शायद मैंने लाइक किया होगा तो पक्का। मेरा टिकटॉक तो अभी भी चल रहा है, तीन साल हो गया, इंडिया में भी टिकटॉक मेरा चल रहा है। चाय पी रहे हो ध्यान से, टी बैग वाला चाय यार ध्यान से देख लेना इसके अंदर की। अब ये थी कुछ न्यूज़ आपको शेयर कर दिया। अब हम बातचीत करेंगे comment का। हमारे रफ़ीक भाई का comment है, जावेद भाई हम पहली बार सऊदी अरब आए थे और विजिट वीज़ा पर आए थे, तो क्या हम दोबारा सऊदी अरब आ सकते हैं? हमें जेल से भेजा गया था, हरूफ के जरिए भेजा गया था। आपको समझ में समान सामान कह रहा हूँ, सही से आपने comment नहीं किया। आप विजिट वीज़ा पर गए होगे उमरा करने के लिए और आप वहीं पर रुक गए होगे, then आपका एक्सपायर हो गया होगा, आप इंडिया आए होगे, तो आप पे भाई फिलहाल तो लाइफ टाइम बैन मान लो। अगर लाइफ टाइम बैन नहीं होगा तो पाँच साल का वेट करना पड़ेगा, ठीक है। ऐसे लोग जो उमरा वीज़ा पे जाते हैं वापस नहीं आते, इन पर बैन लग जाता है। और जो लोग छुट्टी से आए हो इंडिया से सऊदी अरब से, सॉरी सऊदी अरब से इंडिया, तो टेंशन की बात नहीं है, उनमें से मैं भी एक हूँ। छुट्टी जैसे ही मेरा बैन वगैरह का सिस्टम अंदर से अभी तक अपडेट हुआ नहीं है, अपडेट होते ही रफू चक्कर आपके यहाँ पर नज़र आऊँगा, आपके पास माइक लेकर के, भाई क्या हाल चाल है, ठीक हो, इंशाल्लाह दुआ करो। अगली अपडेट है, जावेद भाई नया वीज़ा लग रहा है क्या? भाई लग रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। जावेद भाई आप वीज़ा का काम कर रहे हो क्या? भाई कर रहा हूँ काम इंशाल्लाह। जो किस काम में जाना है मुझे अपना डॉक्यूमेंट ईमेल करो, विथ डॉक्यूमेंट के साथ सारे डिटेल के साथ मुझे ईमेल करो ताकि मैं देखूं, then आपको मैं कांटेक्ट करूंगा। मेरा ईमेल मेरे इंस्टाग्राम, ट्विटर अकाउंट हर जगह मिल जाएगा आपको, प्लस यहाँ भी मिल जाएगा वीडियो के नीचे। पहली बार जो लोग आते हैं उनका तीन महीने का वीज़ा होता है। सद्दाम भाई तीन महीने का वीज़ा होता है, ठीक है। तो तीन महीने का वीज़ा ख़त्म करके हम घर वापस आ सकते हैं, फिर जाते क्यों हो भाई? तीन महीने का वीज़ा ख़त्म होगा तो कफील को बातचीत करो, प्यार मोहब्बत से काम करो। अगर कफील को बोलो मुझे काम नहीं करना तो भेज देगा, नहीं करना काम तो क्यों जाते हो यार डेढ़ दो लाख रुपये एक लाख रुपये लगा करके। इकामा मेरा कफील नहीं बना रहा है और सैलरी भी नहीं दे रहा, इसके लिए क्या करें? देखो कफील से बातचीत करो प्यार से, अगर नहीं मानता है तो लेबर कोर्ट में कंप्लेन करो, इंडियन एम्बेसी को बताओ, वो आपकी हेल्प करेंगे। अगर आप पूरे सऊदी अरब में कहीं भी फंसे हुए हैं, आपको मदद चाहिए, इंडियन एम्बेसी से हेल्प लीजिए। वीडियो शेयर कीजिए, comment कीजिए बढ़िया सा दिन। अगर आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो comment जरूर कीजिएगा, वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम जहाँ भी देख रहे हो। और यार यूट्यूब पे Subscribe कर लो, सत्तर परसेंट लोग बिना Subscribe किए जा रहे हैं, कसम है आपको, Subscribe कर लो।